प्यारे मित्रों नमस्कार, आपके अपने YouTube channel RRCLASSES में आप सभी का स्वागत है। हम लोग बात कर रहे थे जो है Metal Properties से हम लोग जो है बात कर रहे थे। Metal Properties टॉपिक से जो हम लोग डिस्कशन कर रहे थे, यह टॉपिक जो है ज़्यादातर आज कवर ही हो चुकी है। आज का आज जो है हम इस टॉपिक को जहाँ तक है समाप्त ही कर देंगे। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। पिछले क्लास में हमने जो है बात किया था कि जो है चिम टफनेस के बारे में हमने बात किया था कि जो है हमारा टफनेस क्या होता है। टफनेस के पहले भी हमने जो है टफ टफनेस को हम लोग क्या कहते हैं, चिमड़ापन या कड़ापन। तो इसको थोड़ा एक बार रिव्यू कर लेते हैं। इस गुण के फलस्वरूप धातु ऐंठन या मोड़ने के अनुसार आकृति ग्रहण कर लेती। ये ये जो मेटल होती है, चिमड़ापन क्या होता है कि जो टफनेस होता है हमारा, इसमें क्या होता है कि धातु जो है फलस्वरूप अपने ही आकार में फलस्वरूप स्वतः ही क्या कर लेती है, धातु में धातु ऐंठन या मोड़न के अनुसार आकृति ग्रहण कर लेती। धातुओं को जिस प्रकार से मोड़ना या ऐंठना होता है उसी प्रकार से जो है धातु जो है अपनी आकृति को ग्रहण कर लेती है। इसी गुण के कारण कारण धातु तारों को मोड़कर मोटी मोटी धातु रस्सियां बनाई जाती है। इसी गुण के कारण क्या करते हैं कि हम धातुओं को जो है मोड़कर मोड़कर क्या करते हैं, मोटी मोटी रस्सियां और क्या करते हैं धातु रस्सियां बनाते हैं। इस प्रकार से जो हमने हमने देखा था कि टफनेस जो है हमारा क्या होता है। आज हम लोग जो है बात करने वाले हैं, आज क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज से जो है हम लोग जो है Metal Properties टॉपिक जो है पूरा कवर ही कर देंगे। इसको थोड़ा सा टॉपिक और बचा है। मेटल कठोरता की बात करते हैं, Hardness. Hardness के बारे में हम लोग बात करते हैं कि हमारी Hardness क्या होती है, कठोरता। धातु के इस गुण फलस्वरूप यह सरलता से कठोरता, धातु के इस गुण इस गुण फलस्वरूप यह धातु से घिसलती, यहाँ घिसलती होगा होगा, घिसलती, काटती या मुड़ती नहीं है। जो Hardness होती है इसमें कौन सा गुण होती है, यह धातु जो है हमारी जो है न घिसलती है, घिसती है, न ही कटती है और ही न ही मुड़ती होती है, मुड़ती है। ये सभी गुण जो है कठोरता में पाए जाते हैं। कठोरता के इस गुण के कारण धातुएं अन्य मुलायम धातुओं को काट सकती हैं। जो धातुएं होती हैं, जो मुलायम धातुएं होती हैं, जो हमारी मुलायम धातुएं होती हैं, जो हार्ड हार्ड वाली धातु होती है, उनसे क्या कर सकते हैं हम मुलायम धातुओं को जो है काट सकते हैं। जैसे उच्च गति स्पीड इस्पात, उच्च कार्बन इस्पात के औजार अन्य नर्म औजारों को काटने की सक्षम होती है। क्या होता है कि इसमें जो है, जो हार्ड हो, हार्ड मटेरियल क्या करता है कि नर्म धातुओं को काट देता है। जैसे में हमारा क्या होता है, उच्च गति स्पीड इस्पात, उच्च कार्बन इस्पात के अन्य औजार और नर्म धातुओं को काटने के में काटने में जो है सक्षम होती है। जो है हमारी कठोरता क्या होती है कि यह नर्म धातुओं को जो है काटने में सक्षम होती है, स्वस्थ होती है, सक्षम होती है। धातु के इस गुण को उष्मा उपचार द्वारा घटाया जा सकता है। धातु की जो इस गुण होती है, कठोरता होती है, कठोरता के इस गुण के कारण ही क्या करते हैं, गुण को उष्मा उपचार के द्वारा, हीट ट्रीटमेंट के द्वारा क्या किया जाता है, घटाया बढ़ाया जा सकता है। हार्डनेस को हम लोग क्या करते हैं कि जो कठोरता होती है उसको हम लोग जो है उष्मा उपचार, हीट ट्रीटमेंट के माध्यम से ही जो है घटाया या बढ़ाया जा सकता है। पीतल की कठोरता एल्यूमिनियम से अधिक होती है। जो हमारी पीतल होती है, पीतल की कठोर कठोरता क्या होती है कि एल्यूमिनियम से जो है अधिक होती है और इस्पात की कठोरता पीतल से अधिक होती है। जो इस्पात होता है, इस्पात की कठोरता की बात करते हैं तो ये हमारी जो पीतल होती है, पीतल से क्या होती है कि अधिक होती है। यह होती है हमारी जो है हार्डनेस। हार्डनेस क्या होता है कि हार्डनेस में हमारी जो होती है यह हार्ड हार्डनेस, जो हार्डनेस होता है इसमें क्या होता है कि जो हमारे नर्म मेटल्स होते हैं उनको क्या करता है कि काटने में जो है हमारी हार्ड धातुएं जो होती है वो काटने में, नर्म धातुओं को जो है काटने में सक्षम होती है। हार्डनेस क्या होता है कि हार्डनेस को हम लोग क्या कहते हैं कि गर्म हीट ट्रीटमेंट के द्वारा, हीट ट्रीटमेंट के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, इस हार्डनेस को जो हम इसकी हार्डनेस को क्या कर सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं इसकी हार्डनेस को। नेक्स्ट है हमारी Tenacity. Tenacity के बारे में हम लोग बात करते हैं कि हमारी Tenacity क्या होती है। इस गुण के फलस्वरूप, Tenacity के इस गुण के फलस्वरूप धातु पर खिंचाव बल लगाने से धातु टूटती नहीं है। अगर जो Tenacity होती है, Tenacity इसमें क्या होता है कि हमारी जो धातु होती है इसमें अगर हम कोई भी खिंचाव बल लगाएंगे तो यह धातु जो है हमारी क्या होती है कि टूटती नहीं है एवं निश्चित सीमा तक बल लगाने को सहन कर लेती है। एक निश्चित सीमा तक, एक निश्चित समय तक बल लगाने पर यह क्या होती है कि बल को जो है सहन कर लेती है। इस खिंचाव बल को जिस पर धातु टूट टूटती नहीं, टूटती तो नहीं वरना बल को सहन कर लेती है। यह जो खिंचाव बल होता है ये Tenacity में, इसमें क्या होता है कि जो हमारा टू को निश्चित समय तक हम बल लगाते हैं, यह हमारी क्या होती है कि टूट धातु जो है, जिस धातु पर हम बल लगाएंगे यह धातु हमारी जो है टूटती नहीं है। क्या कर लेती है, यह जो है बल को जो है सहन कर लेती है। धातु की तनन सामर्थ्य कहलाती है। धातु की क्या कहलाती है, तनन समर्थ कहलाती है, सामर्थ्य कहलाती है। अतः Tenacity धातु का वह गुण है जो खिंचाव बलों के विरुद्ध कार्य करते हुए कणों को अलग-अलग अलग होने से रोक सकती है। क्या होती है कि जो टेनासिटी होती है, टेनासिटी होती है, इसमें क्या होता है कि धातुओं का वह गुण जो खिंचाव बलों के विरुद्ध, अगर हम किसी वस्तु को जो बल लगाकर खींच रहे हैं वह क्या कर रही है, उसके विरुद्ध वर्क कर रही कर रही है, कार्य कर रही, करते हुए कणों को अलग कर देती, करने से अलग होने से रोकती है। जो कण होते हैं इसमें, इसको अगर हम किसी भी मेटल को अगर हम खींचेंगे यह तो क्या होगा कि टूटने, टूटेगा नहीं, इसके विरुद्ध कार्य होगा, कणों से जो है अलग नहीं होती। इस गुण, इसी गुण के कारण एक दूसरे से, इसी गुण के कारण से एक दूसरे से मजबूती से बने रहते हैं। इसी गुण के कारण तो क्या होते हैं कि एक दूसरे को जो है मजबूती से बने रहते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, टेनासिटी कहते हैं। टेनासिटी में क्या होता है कि अगर हम कोई भी बल वस्तु होगी, अगर हम उस वस्तु पर जो है बल लगाएंगे, हमारी जो टेनासिटी होती है, अगर हम इस पर क्या करेंगे, कोई भी बल लगाएंगे, जैसे मान लीजिए कोई भी रस्सी होगी, अगर हम इस पर जो है बल लगाएंगे, यह क्या करेगी कि, कि यह जो जिस निश्चित समय तक, एक निश्चित समय तक हम जो है इसको इस तरफ से इसको इस तरफ से खींचेंगे, यह क्या होगी कि यह टूटेगी नहीं। यह जो शब्द जो बल लगाएगी, बल का क्या करेगी कि विरोध करेगी, यह जो है बल को जो है विरोध करेगी। इसी गुण को हम लोग क्या करते हैं, टेनासिटी कहते हैं, कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा संपीड़ितता, Compressibility. Compressibility के बारे में बात कर रहे हैं, सम-, संपीड्यता। संपीड्यता के बारे में हम लोग बात करते हैं कि हमारी जो है संपीड्यता क्या होती है। धातु का वह गुण जिल-, जिसके फलस्वरूप एक निश्चित समय तक दाब बल लगाने पर दबती है। अगर कोई निश्चित हो, संपीड़ितता का मतलब क्या होता है कि धातु का वह गुण, कोई भी मेटल होगा उसमें हम क्या करेंगे, निस-, जिसके फलस्वरूप एक निश्चित समय तक दाब बल, अगर हम इस पर कोई वस्तु है, इस एक निश्चित समय पर तक हम लोग क्या करते हैं कि इस पर एक प्रेशर लगाते हैं, प्रेशर एक बल लगाते हैं, बल लगाते हैं, क्या करते हैं दबाते हैं, हम बल लगाकर दबती है। यह का हो, को क्या होगी कि हमारी इस तरीके से जो है धातु इस तरीके से जो है पिचक जाएगी, दबती है, परंतु फटती, फटती नहीं, संपीड्यता कहलाती है। क्या होती है, जब हम एक निश्चित समय तक इस पर बल लगाएंगे तो यह क्या होगी कि हमारी धातु जो है दब जाएगी, लेकिन यह मेटल जो है हमारा क्या होगा कि फटेगा नहीं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, संपीड्यता कहते हैं। धातु की लंबाई में दाब बल लगाने से उसकी चौड़ाई में वृद्धि होती है। अगर धातु बल की लंबाई में, अगर धातु की कोई लंबाई होगी, अगर ये धातु हमारे मान लीजिए इस प्रकार से लंबी है, अगर हम इस पर जो है दाब बल लगाएंगे तो उसकी चौड़ाई क्या होगी, इसको जब हम प्रेस करेंगे, इसको जब हम इधर से भी प्रेस करेंगे, इसको भी प्रेस करेंगे, तो जब इधर सिकुड़ेगा तो इसकी जो है क्या होगी कि चौड़ाई, इसकी चौड़ाई में क्या होगी, वृद्धि होगी। और चौड़ाई या मोटाई में दाब बल लगाने से लंबाई में वृद्धि होती है। अगर ये चौ-, चौड़ी सतह होगी, वर्क पीस होगी, अगर इसको हम प्रेस करेंगे, इस पर बल लगाएंगे, कोई भी ऐसा मेटल होगा, इसमें बल लगाएंगे तो यह क्या होगा कि लंबाई में वृद्धि होगी, इसकी लंबाई में जो है परिवर्तन होगी, परंतु धातु फटती नहीं। धातु क्या होगी कि फटती नहीं। तो इस गुण को हम लोग क्या कहते हैं, संपीड्यता कहते हैं। इसी गुण को हम लोग क्या कहते हैं, संपीड्यता कहते हैं। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लग रहा होगा तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करने की कोशिश किया करिएगा। मशीनता की बात करते हैं, मशीनेबिलिटी। मशीनेबिलिटी की अगर हम बात करते हैं तो मशीनेबिलिटी हमारी क्या होती है, धातु का वह गुण जिसके फलस्वरूप कटिंग कटिंग टूल्स सतह को सुगमता से काटता है। क्या करता है, कोई भी मेटल होगा, मेटल होगा, धातु का वह गुण जिसके फलस्वरूप कटिंग टूल, या मान लीजिए हमारा कोई कटिंग टूल है, यह क्या होगा, कटिंग टूल है, इस प्रकार से यह क्या कर रहा है, सतह को, इसकी सतह को जो है सुगमता से काटता है, काटता है और सतह चमकदार व स्वच्छ और चमकदार बनाती है। जो सतह होगी, अगर इस सतह को हम जब मान लीजिए इधर से काटेंगे तो इस सतह को क्या करेगी, चमकदार और क्या होगी, स्वच्छ बनाएगी। इसी गुण को हम लोग क्या कहते हैं, मशीनेबिलिटी कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा बात करते हैं धातु का वर्गीकरण। धातु का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ मेटल्स, कि हमें जो है धातु का वर्गीकरण जो है किस प्रकार से करते हैं। धातु का वर्गीकरण, धातुओं को मूल रूप से इनके तत्वों के आधार पर दो वर्गों में वर्गों में है। धातु जो है, धातु क्या होते हैं कि धातु को जो है हम लोग क्या करते हैं, दो वर्गों में विभाजित किए, दो वर्गों में बांटा गया है, वर्गों में वर्गों में बांटा जा सकता है, दो वर्गों में बांटा जा सकता है। धातुओं को मूल रूप से इनके तत्वों के आधार पर दो वर्गों में बांटा जा सकता है। पहला है लौह धातुएं और दूसरा हमारे क्या है, अलौह धातुएं। लौह धातुओं में क्या होता है और अलौह धातुएं क्या होती हैं, उन पर बात करते हैं। जो हमारी लौह धातुएं होती हैं, जिन धातुओं में मुख्य अंश होता है, अंश लोहा होता है, उन्हें लौह धातुएं कहते हैं। लौह धातुएं क्या होती हैं, फेरस मेटल, फेरस मेटल हमारा क्या होती हैं, जिन धातुओं में मुख्य रूप से मुख्य रूप से लोहा होता है, जो धातुओं में क्या होती है, मुख्य रूप से हमारा क्या होगा, लोहा होता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, फेरस मेटल कहते हैं, लौह धातुएं कहते हैं। जैसे कच्चा लोहा, ढलवा लोहा, पिटवा लोहा इत्यादि। ये सभी क्या होते हैं कि इन सब में जो है हमारा लोहे का गुण जो जिन धातुओं में क्या होता है कि लोहे का गुण पाया जाता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, फेरस मेटल कहते हैं, लौह धातुएं कहते हैं, फेरस मेटल कहते हैं। जैसे में हमारा कच्चा लोहा, पिटवा लोहा, ढलवा लोहा, ये सभी हमारे क्या हैं, अलौह धातुएं हैं। नेक्स्ट है हमारा नॉन फेरस मेटल, अलौह धातुएं। अलौह धातुएं हमारी क्या होती हैं, जिन धातुओं में लोहे की मात्रा नगण्य तथा मुख्य अंश अन्य धातुएं होती हैं उन्हें अलौह धातुएं कहते हैं, नॉन फेरस मेटल कहते हैं। अलौह धातुएं क्या होती हैं, जिनमें क्या होती है, जिन धातुओं में हमारे लोहे की मात्रा नगण्य होती, क्या होती है, नगण्य, लोहे की मात्रा जो इन धातुओं में नहीं होती है तथा मुख्य अंश अंश अन्य धातुएं होती हैं। मुख्य रूप में क्या होती है कि हमारे जो अंश अन्य मेटल्स होते हैं, क्या होती हैं, अन्य मेटल्स होते हैं, उन्हीं को हम लोग कहते हैं नॉन फेरस मेटल, अलौह धातुएं कहते हैं। जैसे एल्यूमिनियम, तांबा, जस्ता, सीसा, टिन, टिन, जस्ता, तांबा, टिन, निकिल, क्रोमियम, वेनेडियम आदि, ये सभी हमारी क्या हम अलौह धातुएं हैं। अब हम लोग जो है बात करेंगे, एक हमारा नेक्स्ट हेडिंग बची है हमारी आज का जो है हमारा यहीं से लौह difference between non ferrous metal and non ferrous metal में अंतर हमें देखना है। यहीं से हमारा जो है ये टॉपिक्स जो हमारा यहीं से जो है खत्म हो जाएगा, यहीं से हमारा यह टॉपिक्स जो है समाप्त हो जाएगा। इसके बाद हम लोग जो है एक नए टॉपिक पर जो है डिस्कशन करेंगे। उस टॉपिक का नाम जो है आपको जो है थंबनेल के माध्यम से देखने को मिल जाएगा। धातुएं, लौह धातुएं और अलौह धातुएं एवं अलौह धातुओं के माध्यम अंतर, जो non fer sorry ferrous metal and non ferrous metal में जो डिफरेंस होता है, जो अंतर होता है, पहला हमारा क्या है, लौह धातुएं फेरस मेटल, दूसरा हमारे क्या है, अलौह धातुएं नॉन फेरस मेटल। लौह धातुओं का मुख्य तत्व लोहा होता है होता है। जो लौह धातुएं होती हैं उनका मुख्य रूप क्या होता है, उनका मुख्य तत्व क्या होता है कि लोहा होता है। अलौह धातुओं में लोहा नहीं होता। जो नॉन फेरस मेटल होता है, नॉन फेरस मेटल में हमारा क्या होता है कि लोहे का गुण नहीं पाया जाता है। जो फेरस मेटल होता है उसमें क्या होता है कि लोहे का गुण जो है पाया जाता है। नेक्स्ट है हमारा दूसरा, इन धातुओं का संक्षारण होता है। जो लौह धातुएं होती हैं उनका क्या होता है, सब संक्षारण होता है। और जो अलौह धातुएं होती हैं ये संरक्षण रोधी होती है। जो अलौह धातुएं होती है, नॉन फेरस मेटल होती है, हमारी क्या होती है, संरक्षण रोधी होती है। नेक्स्ट है हमारा, इनका गलनांक अधिक होता है। जो लोहा होता है, लोहे की लौह धातुएं जो होती हैं, लौह धातुओं का गलनांक अधिक होता है और अलौह धातुओं का गलनांक, इनका अपेक्षाकृत कम होता है। जो लौह धातुएं होती, अलौह धातुएं होती हैं, अलौह धातुओं का गलनांक भी कम होता है लौह धातुओं से। नेक्स्ट है हमारा भूरे और काले रंग की होती है। जो लौह धातुएं होती हैं या भूरे और काले रंग की होती हैं। अलौह धातुएं रंगों में पाई जाती है। जो अलौह धातुएं होती है हमारी क्या होती हैं कि अलग अलग रंगों में जो है पाई जाती हैं अलौह धातुएं। और लौह धातुएं अधिक कठोर तथा सामर्थ्य वाली होती है। जो लौह धातुएं होती है फेरस मेटल होती हैं, यह क्या होती हैं, अत्यधिक कठोर और सामर्थ्य वाली होती हैं। नॉन फेरस मेटल क्या होती है, अपेक्षाकृत नर्म तथा निम्न सामर्थ्य वाली होती हैं। जो नॉन फेरस मेटल होती है क्या होती है कि नर्म होती हैं तथा जो है इसकी सामर्थ्य वाली निम्न सामर्थ्य वाली, इसमें जो है सामर्थ्य भी कम होता है। नॉन फेरस मेटल चुंबकीय गुण होता है। जो फेरस मेटल होती है लौह धातुओं में क्या होता है कि चुंबकीय गुण होता है। नॉन फेरस मेटल में अलौह धातुओं में चुंबकीय गुण नहीं होता है। नेक्स्ट है हमारा लौह धातु, लौह धातुएं ठंडी अवस्था में भंगुर होती है। जो लौह धातुएं होती हैं फेरस मेटल होती है या ठंडी अवस्था में क्या होती है, भंगुर होती हैं। और नॉन फेरस मेटल गर्म अवस्था में भंगुर होती हैं। अलौह धातुएं जो अलौह धातुएं होती है वह क्या होती हैं कि गर्म अवस्था में भंगुर होती हैं। यहीं से जो है हमारा Metal Properties टॉपिक्स जो है धातु गुण धर्म, यहीं से जो है हमारा धातु गुण धर्म टॉपिक्स जो है धातु, धातु गुण धर्म, धातु गुण, गुण धर्म टॉपिक्स जो है हम यहीं से हमारा जो है समाप्त होता है। इस पूरा टॉपिक्स जो है हमने धातु Metal Properties का हमने जो है पूरा टॉपिक्स जो है फुल टॉपिक्स को जो है को कवर कर दिया। अगर हमारा वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना न भूलें। नेक्स्ट टॉपिक्स जो है हमारा अगला टॉपिक क्या होने वाला है उसको जो है नेक्स्ट वीडियो में आपको जो है पता चल जाएगा। धन्यवाद।